अगर आप इंटरनेशनल Dropshipping करना चाहते हैं, aliexpress को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं और ढूंढ रहे हैं कि aliexpress का बेस्ट ऑल्टरनेटिव कौन सा है, कैसे आपको इंटरनेशनल Dropshipping करनी है उस एप्लीकेशन के थ्रू, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैंने पहले बताया था कि aliexpress बैन हो चुका है, इंडियन गवर्नमेंट ने उसको बैन कर दिया है। हम उसको किसी न किसी वीपीएन के थ्रू ओपन तो कर लेते हैं, बट हम उसमें ऑर्डर प्रोसेस नहीं कर पाते, तो हमारे लिए वो चीज़ यूजलेस है। हाँ, प्रोडक्ट रिसर्च आप aliexpress पे बेशक वीपीएन के थ्रू कर सकते हो, बट वहाँ पर आप बिजनेस नहीं कर सकते। तो बिजनेस करने के लिए कौन सी एप्लीकेशन यूज़ करना चाहिए, कौन सी बेस्ट Website है, इंटरनेशनल Dropshipping करना चाहते हो तो इनिशियली कौन सी एप्लीकेशन आपको यूज़ करना चाहिए, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इसको लास्ट तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ने-, मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इंटरनेशनल Dropshipping पे मैं और वीडियोस बनाऊं या नहीं। हेलो दोस्तों, मैं हूं दानिश, स्वागत है आपका Digital Danish में। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम ही है कि aliexpress अब इंडिया में वर्किंग नहीं है। हम बिजनेस करते हैं ऑनलाइन तो वहाँ पर ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग कहते हैं कि Website खुल रही है सर, aliexpress ओपन हो रहा है, वीपीएन के थ्रू कर सकते हैं। बट क्या आप वीपीएन के थ्रू अपना क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हो? आप एड्रेस कहाँ का डालोगे, आप इन्फॉर्मेशन कहाँ की डालोगे? तो वो इंडियन इन्फॉर्मेशन के साथ में आपके साथ बिजनेस नहीं करेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने ही उसको ब्लॉक कर दिया है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, एक अच्छा ऑल्टरनेटिव ढूंढना है। तो मैं आपको बताऊं कि cj dropshipping, जो कि Shopify पे भी एक ऐप है और एक अच्छी Website है, एक अच्छा मीडिएटर है, क्योंकि जब हम इंटरनेशनल Dropshipping स्टार्ट करते हैं तो इनिशियली हमें एक मीडिएटर ही रखना चाहिए बीच में, ताकि हमारे साथ फ्रॉड ना हो, ताकि सर्विस हमें प्रॉपर मिल सके, ताकि सारी चीज़ें सही रहें, डिलीवरी टाइमिंग का हमें पता चल जाए, सप्लायर का हमें पता चल जाए, प्रोडक्ट क्वालिटी हमें पता चल जाए। ये सारी चीज़ें पता करने के लिए एक अच्छा मीडिएटर का होना ज़रूरी है। aliexpress नहीं है तो उसका एक अच्छा सब्स्टिट्यूट है cj dropshipping। तो cj dropshipping की अगर मैं बात करूं तो ये भी एक aliexpress की तरह ही एक मीडिएटर है, जहां पर आप इंटरनेशनल Dropshipping कर सकते हो। यहाँ पर आपको फिल्टर लगा के पता चल जाएगा कि कौन से सप्लायर यूएस के हैं, कौन से चाइना के हैं, मतलब सप्लायर की लोकेशन आप पता कर सकते हो, किस लोकेशन से वो, मतलब किस लोकेशन पे उनके वेयर हाउस हैं ये पता कर सकते हो, कितने दिन में डिलीवरी होगी, सारी चीज़ें आप पता कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और जान लेते हैं कि cj dropshipping कैसे काम करता है और Shopify पे हम कैसे cj dropshipping के साथ बिजनेस कर सकते हैं, प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं।
तो दोस्तों, यह है cj dropshipping की Website और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से ओपन करके इस पर साइन अप कर सकते हो। साइन अप प्रोसेस मैं यहाँ पर आपको नहीं बताने वाला, उसको स्किप कर देते हैं, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है। तो सिंपल यहाँ पर आप आगे साइन अप कर लोगे, अकाउंट बना लोगे अपनी इंफॉर्मेशन डाल के। Then उसके बाद आप आओगे Shopify पे, Shopify के अपना जो आपका स्टोर होगा उस पर आओगे।
ऐप्स में क्लिक करोगे, Shopify की जो ऐप स्टोर है उस पर क्लिक करोगे और यहाँ सर्च कर लोगे cj dropshipping. फर्स्ट में ही आपको ऐप मिल जाएगी। काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं क्योंकि aliexpress इंडिया में बैन हो चुकी है, तो जितना भी बिजनेस इंडिया से चल रहा है काफ़ी हद तक cj dropshipping पे स्विच हो चुका है। तो आप लोग भी इससे इंटरनेशनल dropshipping कर सकते हो cj dropshipping से। इस पर क्लिक कर देंगे और इस ऐप को ऐड कर लेंगे। अगर मैं रिव्यू की बात करूँ तो 4.9 रिव्यूज़ हैं cj dropshipping का। काफ़ी अच्छा मीडिएटर है, मतलब एक अच्छा अल्टरनेटिव है aliexpress के बाद, क्योंकि aliexpress इंडिया में वर्किंग नहीं है तो बहुत अच्छा है। देन यहाँ पर करना पड़ेगा आपको ऑथराइज्ड, आपका जो Shopify स्टोर है वो ऑथराइजेशन मांगेगा उसका, तो एक बार और आपको साइन इन करना पड़ेगा। तो इस प्रोसेस को मैं स्किप कर देता हूँ। तो दोस्तों ये आपकी cj dropshipping की ऐप इंस्टॉल हो चुकी है, ऐड हो चुकी है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। अब करते हैं ऑथराइजेशन। तो आपको यहाँ पर अपने Shopify स्टोर को ऑथराइज करना पड़ेगा cj dropshipping से। तो उसके लिए माई सीजे जहाँ पर लिखा है उस पर क्लिक करेंगे आप और यहाँ से जाएंगे ऑथराइजेशन पे। तो एक वेरिफिकेशन ईमेल भी मांगेगा, आपको अपना ईमेल भी वेरीफाई करना होगा, तो इसको भी आप कर लेना, मैं अभी स्किप कर देता हूँ। देन स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ मिलेगा ऑथराइजेशन। ऑथराइजेशन पे आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर आपको मल्टीपल कंपनी दिखाई दे जाएंगी कि आप Shopify से इसको सिंक कर सकते हो, वर्डप्रेस से, ईबे से, आप इनको अलग-अलग तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। तो हम Shopify से बिजनेस कर रहे हैं तो Shopify पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मेरा ऑलरेडी जो स्टोर है ऑथराइज हो चुका है। उस, उसका रीज़न ये है कि मैंने Shopify की Website में लॉगिन कर रखा था और ऐप इंस्टॉल कर ली, तो वहाँ से वो डायरेक्ट ऑथराइज हो गया। अगर आपका इस प्रोसेस से ऑथराइज नहीं होता देन आपको ऐड स्टोर करना है और अपने जो भी Shopify का आपका लिंक होगा dot my Shopify dot com से पहले उसको यहाँ पर लिखना है और ऑथराइज का बटन क्लिक कर देना है। देन ये ऑथराइजेशन कंप्लीट हो जाएगा अगर आपने Shopify में cj dropshipping की ऐप में लॉगिन कर रखा है तब। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि है प्रोडक्ट रिसर्च। तो cj dropshipping पे जब हम प्रोडक्ट रिसर्च करते हैं तो उसके चार तरीके हैं। तो फर्स्ट है नॉर्मली आप स्क्रॉल करते चले जाओ, Website में देखते चलाओ कि क्या-क्या प्रोडक्ट अवेलेबल हैं और कैटेगरी वाइज आप मैनुअली उसको सर्च कर लो। जो प्रोडक्ट आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। देन जो दूसरा तरीका है वो है इमेज से सर्च। अगर आपको कोई प्रोडक्ट मैनुअली सर्च करना है, मतलब उसकी इमेज आपके पास है और आप देखना चाहते हो कि cj dropshipping पे वो प्रोडक्ट अवेलेबल है या नहीं, तो कैमरा के बटन पे क्लिक करोगे और यहाँ से उस प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड करके उसको सर्च कर लोगे। और जो तीसरा तरीका है वो है वेयर हाउसेस के थ्रू। और जब हम इंटरनेशनल dropshipping करते हैं तो हम देख लेंगे कि जिस लोकेशन को हम टारगेट करेंगे उस लोकेशन पे cj dropshipping के वेयर हाउसेस हैं या नहीं। तो नॉर्मली हम यूएस के लिए dropshipping कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यूएस के जितने भी वेयर हाउस हैं वहीं आपको शो होंगे, तो उसके लिए हम यूएस के वेयर हाउसेस पे क्लिक कर देंगे।
अब जितना भी यूएस के वेयर हाउस में प्रोडक्ट है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में, वो हमें यहाँ पर शो हो जाएगा। तो ये एक अच्छा तरीका है प्रोडक्ट ऐड करने का। वही प्रोडक्ट ऐड हम कर सकते हैं जो कि यूएस में अवेलेबल है। तो अगर मैं इस प्रोडक्ट की बात करूँ तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि यूएस में ये अवेलेबल है, इसका डिलीवरी टाइम क्या है, शिपिंग कॉस्ट क्या है। अब जैसे ही मैंने इसको ओपन किया तो यहाँ पर आ गया शिपिंग फ्रॉम, तो यूएस वेयर हाउस से हमें इसको शिप करना है और शिपिंग मेथड आपको कौन सा लेना है, तो आपको सामने यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। तो फिलहाल यूएसपीएस प्लस का ऑप्शन है। टू से फाइव डेज़ में ये शिपिंग हो जाएगी और शिपिंग कॉस्ट आएगी इसकी अप्रॉक्स सिक्स डॉलर। तो शिपिंग ड्यूरेशन बहुत कम है, इस वजह से यहाँ पर शिपिंग चार्जेस हैं। इसको आप देख लोगे, अपने प्राइस में कैलकुलेट कर लोगे। और आपको जो यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि total price, total drop shipping price आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे, मतलब आपका जो प्रोडक्ट कॉस्ट है वो शो हो जाएगी, देन आपका जो शिपिंग कॉस्ट है वो भी ऐड हो जाएगी। तो इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि जो आपकी शिपिंग, ड्रॉप शिपिंग कॉस्ट है वो कितनी आ रही है और आपको कितना प्रॉफिट रखना है, ठीक है। एंड देन आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि प्रोडक्ट की कितनी इन्वेंट्री मौजूद है, कितने वेयर हाउस में कितनी कितनी क्वांटिटी अवेलेबल है। देन प्रोसेसिंग टाइम, मतलब कितना टाइम लगेगा इसको डिस्पैच होने में। चलिए अब बात करते हैं सोर्सिंग की। तो सोर्सिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें अगर कोई प्रोडक्ट cj dropshipping पे अवेलेबल नहीं है और आप चाहते हो कि cj dropshipping के थ्रू उस प्रोडक्ट को आप सेल करो, तो उसके लिए आपको करना ये होगा, cj dropshipping उस प्रोडक्ट को लिस्ट कर दोगे, इन, इन लोगों से रिक्वेस्ट करोगे कि ये प्रोडक्ट आपकी बिहाफ पे सोर्स कर ले, तो ये मार्केट में जाएंगे, फाइंड आउट करेंगे उस प्रोडक्ट को और अपने यहाँ सोर्स कर लेंगे। उसका जो भी एक अच्छा सप्लायर मिलेगा इनको, उसको ये अपने यहाँ लिस्ट कर लेंगे और उस प्रोडक्ट को आपके लिए सोर्स भी कर देंगे। तो उसके लिए करना होगा आपको माई cj dropshipping पे जाना होगा, मतलब माई सीजे पे जाना होगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सोर्सिंग का। तो सोर्सिंग के भी दो तरीके हैं, मैं आपको बता दूं। एक तो आप कोई भी एग्जिस्टिंग Website है उसके बारे में इंफॉर्मेशन डाल के, यहाँ पर प्रोडक्ट नेम डाल के, कैटेगरी टैग वगैरह डाल के यहाँ से आप उसको सिंक कर सकते हो। तो आप Website के सारे प्रोडक्ट सिंक हो जाएंगे और जो प्रोडक्ट आपको सोर्स करवाना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। देन है इंडिविजुअल प्रोडक्ट। तो इंडिविजुअल प्रोडक्ट के लिए आपको मैनुअली सारी इन्फॉर्मेशन डालनी होगी। जो प्रोडक्ट cj dropshipping पे अवेलेबल नहीं है उसकी आप इमेज डालोगे, उसकी जो प्रोडक्ट टैग है वो डालोगे, प्रोडक्ट नेम डालोगे और एक टारगेट प्राइस डालोगे कि किस प्राइस में आप उसको लेना चाहते हो, ठीक है। और फिर जो डेस्टिनेशन कंट्री है वो डाल दोगे। देन आपको बल्क में चाहिए या ड्रॉप शिपिंग के लिए चाहिए, तो हमें ड्रॉप शिपिंग के लिए चाहिए तो हम ड्रॉप शिपिंग पे क्लिक कर देंगे। और सोर्स लिंक, अगर जिस Website पर आपने वो प्रोडक्ट देखा है उसका आप यहाँ लिंक डाल सकते हो और डिस्क्रिप्शन लिख के सबमिट कर दोगे। तो ये जैसे ही आप यहाँ सबमिट करोगे ये पेंडिंग में शो करने लगेगी। एक दो दिन बाद जब इसको आप चेक करोगे तो ये अगर अप्रूव हो जाती है, देन आपका जो प्रोडक्ट है वो cj dropshipping सोर्स कर चुका है। अब आप उस प्रोडक्ट के साथ डील कर सकते हो और उस प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं कि cj dropshipping से कैसे प्रोडक्ट को ऐड करेंगे Shopify पे। तो उसके लिए एक प्रोडक्ट ले लेते हैं कोई भी। तो सपोज जैसे हम ये प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ लिख के आएगा लिस्ट, तो लिस्ट पे क्लिक कर देंगे और यूएस वेयर हाउस में ये अवेलेबल है। यूएस का वेयर हाउस क्योंकि हमने फ़िल्टर लगा रहा था यूएस का, तो यूएस का वेयर हाउस हो गया। अगर नहीं आता है तो आप मैनुअली सेलेक्ट कर लोगे। देन स्टोर, कौन से स्टोर पे आपको लिस्ट करना है, क्योंकि cj dropshipping के एक अकाउंट में आप मल्टीपल स्टोर ऑथराइज करके ऐड कर सकते हो। मतलब cj dropshipping का एक अकाउंट रख के आप मल्टीपल Shopify के स्टोर कनेक्ट कर सकते हो और उनसे वर्क कर सकते हो। देन स्टोर सेलेक्ट कर लोगे। प्रोडक्ट टाइप क्या है, किस कैटेगरी में डालना है आप वो डाल दोगे, किस कलेक्शन में आपको प्रोडक्ट शो करना है वो डाल दोगे। वेंडर का नाम यहाँ पर ऐड हो जाएगा। प्राइस चेंज आप कर सकते हो यहाँ से। जैसे इस प्रोडक्ट का वेरिएंट एक ही है तो उसका प्राइस आपको क्या रखना है वो यहाँ पर सारे वेरिएंट के एक बार में ही प्राइस चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि आपका जो सीजे प्राइस है वह है 183 और शिपिंग कॉस्ट यहाँ पर ज़ीरो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 180 इसका कॉस्ट है, टोटल ड्रॉप शिपिंग कॉस्ट 180 है क्योंकि यहाँ पर शिपिंग कॉस्ट ज़ीरो है। तो आप अपने प्रॉफिट ऐड करके यहाँ पर इसको लिस्ट कर सकते हो। देन इसको लिस्ट नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये लिस्ट हो जाएगा। व्यू इट ऑन, आप इस पर Shopify स्टोर पे अपने इस प्रोडक्ट को देख सकते हो। तो यहाँ से अभी आपको कोई चेंज करना तो वो चेंज कर सकते हो आप, सारा डिस्क्रिप्शन, इमेज वगैरह जो भी आप चेंज करना चाहते हो वो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। तो एक बार क्योंकि ये अभी Website नॉर्मल ही है तो मैं इसको आपको दिखा देता हूँ कि Shopify पे ये कैसा प्रोडक्ट आएगा। तो ये हमारे Shopify के स्टोर पे ये प्रोडक्ट ऐड हो चुका है और इस तरीके से आप मल्टीपल प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो और इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग कर सकते हो।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपकी समझ में आ चुका होगा कि अगर आपको इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग करनी है तो cj dropshipping को आप कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे यहाँ से प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो, प्रोडक्ट रिसर्च कैसे कर सकते हो और किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है जब आप प्रोडक्ट ऐड करते हो Shopify पे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। अगर आप चाहते हैं मैं इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड और वीडियोज़ लेके आऊँ तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर ई कॉमर्स और ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।